हो चुका है एंड आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हो अपने रिजल्ट के लिए। तो सुबह से हमारे पास कमेंट आ रहा था कि sir Indian coast guard Navik DV GD and यांत्रिक का रिजल्ट कब आने वाला है, इसके ऊपर प्लीज़ वीडियो बना दीजिए। तो आपके लिए वीडियो लेकर हाजिर हैं, सब कुछ जानकारी आपके रिजल्ट को लेकर इस वीडियो में देने वाले हैं। कब आपका रिजल्ट आएगा, कब जारी किया जाएगा आईसीजी की तरफ से। तो प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करना एंड अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम राम है, आप देखें जी स्टडी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपके रिजल्ट को लेकर इस वीडियो में देने वाले हैं, तो आप प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करना एंड आपने एग्जाम दे दिया है तो तभी आप इस वीडियो को देख रहे हो, ठीक है। तो आपको बताएंगे, कोई भी बात घुमा फिरा के नहीं बताएंगे। तो पहले बात कर लेते हैं आपका रिजल्ट कब आने वाला, कब जारी किया जाएगा। तो हम आपको बताएं Indian coast guard Navik DV GD और यांत्रिक का जो रिजल्ट आने वाला है अगले महीने में आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सौ परसेंट हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, अगले महीने में आपका रिजल्ट आ जाएगा। क्योंकि आईसीजी की तरफ से जो नोटिफिकेशन आया था उसमें क्लियर दे रखा है कि आपके एग्ज़ाम होने के बाद, ऑनलाइन एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आपका रिजल्ट ऑलमोस्ट 20 दिन के अंदर जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। अब आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है तो अनुमान लगा सकते हैं एग्ज़ाम हो जाने के बाद 20 दिन में जारी किया जाएगा आपका रिजल्ट, ये कंफर्म होता है। और जैसे कि आईसीजी वालों ने नोटिफिकेशन में दिया था कि मार्च की मिड में या एंड तक एग्ज़ाम होगा और उन्होंने वही समय तारीख पर आपका एग्ज़ाम कराया, तो आप सभी देख सकते हो। तो हम आपको कह सकते हैं कि आपका जो रिजल्ट आने वाला है वो कब आएगा, अप्रैल की दूसरे सप्ताह में, यानी कि सेकंड वीक हम कह सकते हैं, सेकंड वीक में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और डेट हम आपको बता दें ऑलमोस्ट 18 या 20 दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं 9 या 10 तारीख को, 9 या 10 अप्रैल को आपका नेविक डीवी, जीडी और यांत्रिक का रिजल्ट आ जाएगा। 100% कन्फर्म है। नोटिफिकेशन हम आपको दिखा देते हैं। तो भाइयों आप सभी क्लियर देख सकते हो, इसमें नोटिफिकेशन में साफ साफ दे रखा है कि 20 दिन के अंदर आपका रिजल्ट जारी होने वाला आईसीजी की तरफ से डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और जब भी आएगा सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं, पल पल की जानकारी आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और हम टेलीग्राम पर आ गए हैं, टेलीग्राम का लिंक हम नीचे दे देंगे, नहीं तो जी स्टडी हम टेलीग्राम अकाउंट है, जाइए सर्च कर लेना, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। आपको आईसीजी की तरफ से जो भी अपडेट आएगा एक एक अपडेट हम आपको बताएंगे, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। तो अब आपको पता चल गया है कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है, तो पूरी बात हमने आपको बता दिया, डेट भी हमने आपको बता दिया है, 9 या 10 अप्रैल को आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा आईसीजी की तरफ से। तैयार रहना, जब भी आएगा हम आपको बता देंगे। और उससे पहले आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दो, टाइम बहुत कम मिलेगा, क्योंकि दोस्तों जब आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा ऑलमोस्ट 20 या 25 दिन कह सकते हैं आपको मिलेंगे फिजिकल की तैयारी करने के लिए। मान के चलो 10 अप्रैल को आपका रिजल्ट घोषित कर दिया गया, ठीक है। तो 20 दिन बाद आपका फिजिकल शुरू हो जाएंगे Navik DB, जीडी और यांत्रिक के। तो देख सकते हो कम टाइम मिलेगा, तो अभी से आप तैयारी शुरू कर दो। जिन भाइयों ने फिजिकल की तैयारी शुरू ना कराया तो क्या कर रहे हो, तैयारी में लग जाओ। और क्या क्या आएगा हम आपको बता दें दोस्तों, आपके फिजिकल में क्या मांगा है इंडियन coast guard के में, हम आपको बता दें पीएफटी कह सकते हैं, फिजिकल फिटनेस टेस्ट। तो 1.6 किलोमीटर आपकी रनिंग मांगी है दोस्तों, रनिंग होगी आपकी और सात मिनट में आपको कंप्लीट करनी है, ठीक है। और 20 स्क्वाट अप्स मांगे दोस्तों, उठक बैठक, और 10 पुशअप्स होने वाली हैं। तो ये आपके फिजिकल में होगा, आप क्लियर दे सकते हो। इसमें दोस्तों फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आपका ये मांगा है और पाँच सेंटीमीटर का फुलम मांगा दोस्तों चेस्ट, ठीक है। और हाइट आपको बता दिया दोस्तों कितना होना चाहिए, एक सत्तावन सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। आप किसी भी कास्ट से बिलोंग करती हो और किसी भी राज्य से, यूपी, दिल्ली, एमपी सभी के लिए आपका एक सत्तावन सेंटीमीटर हाइट मांगा है और ऑल इंडिया। तो देख लें दोस्तों इतना आपका हाइट होना चाहिए, ठीक है। ये वाली बात भी आप समझ गए होगे। तो तैयारी में लग जाओ दोस्तों अभी से, कम टाइम मिलेगा आपके पास। अभी आपके पास टाइम है दोस्तों पूरा एक महीना है। और फिजिकल कब शुरू होने वाले हम आपको बताएं, आपके पीएफटी वो होंगे दोस्तों ए वन मिनट हम आपको बताएं, वो शुरू होने वाले हैं अप्रैल के एंड में, हम कह सकते हैं अप्रैल के लास्ट वीक में शुरू हो जाएंगे आपके फिजिकल, या तो मई में हंड्रेड परसेंट कन्फर्म करा दिया जाएगा आपके फिजिकल। ये वाली बात भी आप समझ गए होंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन साफ साफ दे रखा है और जो समय तारीख दी जाती है हंड्रेड परसेंट उसी समय तारीख पर आपका एग्ज़ाम कराया जाता है आईसीजी की तरफ से। यहाँ भी आप देख सकते हैं दोस्तों स्टेज फर्स्ट आपका करा दिया गया है, सेकंड भी दोस्तों अप्रैल की एंड में, मई में आपका फिजिकल होगा, ठीक है, आपके समझ में आ गया होगा। तो हमने आपको बता दिया है कि रिजल्ट कब आने वाला है, फिजिकल कब शुरू होने वाले हैं और क्या-क्या फिजिकल मांगा गया है दोस्तों। बस तैयारी करो, कम टाइम है आपके पास, कुल मिलाकर देखा जाए तो एक महीना है पूरा आपके पास फिजिकल की तैयारी करने के लिए। तो इस मौके को वेस्ट मत करो। यदि आपको लगता है कि कट ऑफ में हमारा नाम आ जाएगा और पेपर अच्छा खासा गया है तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दो अब मेरे भाई। तो सब कुछ जानकारी दे दी। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना, नहीं तो हम टेलीग्राम पर आ गए, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, आप कुछ भी हमसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। प्लीज़ वीडियो लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना। जय हिंद।